दोस्तों कि आप जानते हैं कि सिरीज जेनरेटर का अप्य होगे कहां पर किया जाता है अगर नहीं जानते हैं तो आए जानते हैं आज की इस वीडियो में So let's get start दोस्तों DC Transmission Line में होने वाले Voltage Drop को पूरा करने के लिए Booster Generator के रूप में Series Generator का अप्य होगे किया जाता है ओके एंड दोस्तों Series Generator को हमेशा नियत लोड यानी Constant लोड पर ही चलाना चाहिए क्योंकि दोस्तों जब लोड का परिवर्थन होता है जेनरेटर में तब Series Generator का टर्मिनल बोल्टेज भी परिवर्थित हो जाता है और फिर Series Generator इस कंडिशन में संट जेनरेटर की समानिकार करने लगता है तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको नौलेजबल लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें